आप होम मेकर हो या हो वर्किंग वुमेन, किचन के अनगिनत काम किसी का भी पीछा नहीं छोड़ते हैं। इसलिए आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ ऐसे kitchen tips and hacks share कर रही हूँ, जिसे फॉलो करके आप अपनी रसोई घर का काम बहुत ही आसान कर सकते हैं और अपने सारे कामों को झटपट कर सकते हैं। सो आज सो आज की सबसे पहली टिप ये है कि हम जब भी पूड़ी वगैरह को छानते हैं या फ्राई करते हैं, तब हमें हमेशा अपनी लोई को तेल से ही बेलना चाहिए, ना कि वहाँ पर आटा या चोकर लगा के। ऐसा करने से एक बहुत ही अच्छा फ़ायदा ये होता है कि आपके तेल यहाँ पर गंदे नहीं होते हैं, ना ही उसमें किसी भी तरह के पार्टिकल्स आपको देखने को मिलते होंगे। एंड नेक्स्ट टिप, वो भी किसी चीज़ को फ्राई करने को लेके ही है कि आपको फ्राई करने के लिए जितने तेल की ज़रूरत हो, आप हो सके तो कम से कम तेलों का यूज़ करें, क्योंकि तेल से ज़्यादा हानिकारक जला हुआ तेल होता है। जले हुए तेल को कभी भी हमें फिर से फ्राई नहीं करना चाहिए और उसके बाद आप उस तेल को ठंडा करके एक जार में स्टोर करें, फिर चाहे तो इससे पराठे वगैरह आप बना सकते हैं, लेकिन फ्राई आप बिल्कुल ना करें। जब भी हम कच्चे दूध को पतीले में डालते हैं और उसे दिन भर बॉईल करने के बाद हमारे दूध के पतीले में नीचे बहुत सारा दूध हमें जमा हुआ देखने को मिलता होगा। फिर उसे साफ करने में प्रॉब्लम आती है और चीज़ों की वेस्टेज भी होती है। इसलिए जब भी आप दूध को अपने पतीले में डालें, सबसे पहले आप थोड़ा सा वहाँ पानी डालें, उसके बाद आप इसमें दूध को दे सकते हैं। इससे कभी भी आपके दूध तले पे नहीं चिपकेगा। तो हर किसी के घर में आलू का यूज़ सबसे ज़्यादा होता है। कभी भी आलू हमारा 250 ग्राम नहीं आता है, आता है तो वो 2 किलो के ऊपर ही आता है। और कभी वैकेशन पे आपको जाना हो तो हमें हमेशा टेंशन रहती है कि आलू कहीं ख़राब ना हो जाए। इसके लिए सबसे इजी हैक ये है कि आप यहाँ पर कोई भी अखबार ले लें। अखबार को आप छोटे-छोटे टुकड़ों में पहले कट करें, उसके बाद आप इसके इस तरह के गोले बना लें। ये वाला हैक मैंने सब्जी मंडी में देखा कि वहाँ के जो दुकानदार वगैरह होते हैं वो बोरी के आलू को हमेशा ही अखबार से ढक के रखते थे या उसके अंदर अखबार रहता था। तो इसी हैक को हम अपने डेली लाइफ में इंक्लूड करेंगे। इस तरह से गोले बना के हम अपने आलू में इसे रख देंगे। आलू कभी भी खराब नहीं होंगे, चाहे 2 किलो आए, 5 किलो आए या आप कोई वैकेशन पे जाएं। जब भी आपको अपने डब्बे में किसी भी चीज़ को रिफिल करना हो, जैसे यहाँ पर मैंने दाल लिया है, तो नए पैकेट को खोल के आप उसे एज इट इज़ फुल ना करें। क्या करें कि जितना आपका सामान आपके जार में बचा हुआ है, सबसे पहले उसे बाहर निकाल दे। हो सके तो डब्बे को अच्छी तरह से पहले वॉश करें, नहीं तो आप इसे सूखे कपड़े से पोंछ दे। उसके बाद नए सामानों को डालें और इस और इसके ऊपर आप अपने बचे हुए दाल को डाल सकते हैं। ऐसा करने से पुराने दाल खराब नहीं होते और वो जो बहुत ही जल्दी यूज में आ जाते हैं।
हर घर की एक कॉमन प्रॉब्लम ये होती है कि ग्रोसरी का आइटम बहुत ही जल्दी खराब हो जाता है, स्पेशली सफ़ेद मटर, हरा मूंग या चना या काबुली चना, उस पर बहुत ही जल्दी इस तरह के कीड़े लग जाते हैं। अगर आप जल्दबाजी में हो तो ये कीड़े आपको दिखेंगे भी नहीं, लेकिन आपके हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा नुकसानदायक है। तो इस तरह के कीड़े कभी भी ग्रेन्स वगैरह में ना लगे, इसके लिए सबसे इजी हैक ये है कि आप इसे एक बोल में पहले ट्रांसफ़र कर ले, उसके ऊपर आप इसमें कोई सा भी तेल डाल दें। तेल को डालने के बाद अच्छी तरह से इसे मिक्स करें, यानी आपको यहाँ पर तेल की कोटिंग करनी है। तेल की कोटिंग करने से क्या होगा कि इसमें इंसेक्ट का बिल्डअप नहीं होगा, ना ही चीज़ें आपकी खराब होगी और वो लॉन्ग लास्टिंग भी रहेगी। अब बस इसे धूप में एक दिन के लिए सन ड्राई कर ले और वापस से आप इसे स्टोर करें लंबे दिनों के लिए। तो जब हम अपने घर में केले का यूज़ करते हैं तो क्या करते हैं कि केले को तो खा लेते हैं, लेकिन इसके छिलके को एज इट इज़ डस्टबिन में फेंक देते हैं। बट इस तरह के केले के छिलके का बहुत ही ज़्यादा आपके घर में यूज़ है। पहला यूज़ ये है कि अगर आपकी फटी एरिया है या आप अपने पैरों को मुलायम रखना चाहते हैं तो इस केले के छिलके से आप अपने पैरों का मसाज करें। रोज मसाज करने से क्या होगा कि आप कि आपके पैरों के हील्स काफ़ी ज़्यादा मुलायम होंगे, ना तो वो फटेंगे। ठंड भी आने वाली है तो ये प्रॉब्लम हर किसी के साथ होती है कि हील्स वगैरह फट जाते हैं, तो इस तो रोजाना केले के छिलके रगड़ने से वो प्रॉब्लम तो आपकी कंप्लीटली दूर हो ही जाएगी, साथ ही आपके पैर भी मुलायम हो जाएंगे। सेकंड इसका यूज़ है आपके प्लांट्स के लिए। क्या करें कि आप इसे एक बॉटल में डाल के पानी डाल के ओवरनाइट के लिए छोड़ दे। नेक्स्ट डे क्या होगा कि ये बहुत ही अच्छा एक फर्टिलाइजर बन जाएगा। बट आपको इसका यूज एज इट इज नहीं करना है, आप इसे डाइल्यूट करके यूज करें, स्टेनर में इसे छान ले, उसके बाद आप इसमें डालें पानी। जितना केले का पानी रहेगा उससे डबल आपको और नॉर्मल पानी डालना है और उसके बाद अपने पेड़ों में आप इसे डाल सकते हैं, चाहे वो अरिका पाम का ट्री हो, जेड प्लांट हो या कड़ी पत्ते हो या कोई भी आपके प्लांट्स के लिए ये बहुत ही अच्छा फर्टिलाइजर है। यूज इसका आपको पंद्रह दिन पे करना है। यहाँ पर एक और हैक मैं आप लोग को शायद शेयर करती हूँ। जैसे ये मेरे गुड़हल का प्लांट है और मेरे पूजा घर में अभी गुड़हल काफी ज्यादा यूज हो रहा है। पूजा घर में यूज आए हुए जितने भी गुड़हल होते हैं इसके फ्लावर को मैं इसी में डाल देती हूँ ताकि ये सूख जाए और ये एज ए फर्टिलाइजर भी यहाँ पर बन जाए।
At 29 and I find myself wondering uh, what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast.
तो घर में यूज होने वाले नमक के डब्बे में अगर आप स्टील के स्पून का यूज करते हैं तो ये आदत आप आज ही चेंज कर ले। क्या होता है कि नमक स्टील के साथ रिएक्शन करके स्टील में रस्ट लग जाता है और फिर ये आपके हेल्थ के लिए भी काफ़ी ज़्यादा नुकसानदायक बन जाता है। हमेशा ही वुडन स्पून का यूज़ करें नमक में, ये किसी भी तरह का रिएक्शन नहीं करता है। हैक जो मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ वो है आपके दालों के लिए, चाहे वो आपका तूर दाल हो, चना दाल हो या हो मूंग दाल। क्या करें कि एल्युमिनियम का फॉइल ले ले, उसे आप इस तरह के गोले बना ले और इसे डाल दे अपने दालों में। कभी भी दाल आपके खराब नहीं होंगे, ना तो उसमें कीड़े पड़ेंगे, ना ही उसमें फंगस आएगा। दाल के यूज आप फिर लॉन्ग लास्टिंग तरीकों से कर सकते हैं।
वेल, अगर आपके घर में काफ़ी ज़्यादा चूहे हैं और आप चूहों से परेशान हो चुके हैं, बहुत सारे Hacks ट्राई कर लिए, बहुत सारी चीज़ों को अपने घर पे लगा लिया, फिर भी चूहे आपके घर से जाने का नाम नहीं ले रहे हैं, तो एक बारी ये तरीका आप अपना के देखिए। क्या करें, एक बोल में यहाँ पर आप आटा ले ले, आटा को लेने के बाद यहाँ पर डाले आप घी, यस घी डाले एंड then डाले चीनी। यहाँ मैं कोई चूहों के लिए दावत तैयार नहीं कर रही हूँ, उसे भगाने का उपाय बता रही हूँ। पानी का यूज करके इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और अब हम बनाएंगे एक्चुअल दवाई। यहाँ पर मैंने लिया है फिनाइल की एक गोली। फिनाइल की गोली को इस तरह से हम क्रस्ट कर लेंगे और क्रस्ट करने के बाद ये कुछ इस तरह का हो जाएगा। नेक्स्ट मैं इसमें डालूंगी डिटर्जेंट। यस, डिटर्जेंट का आपको यूज करना है। दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और ये जो आटे की लोई हमने बनाई थी उसके छोटे-छोटे टुकड़े करके हम इसे इसमें रैप कर देंगे। तो ये तरीका आप अपना सकते हैं। अदरवाइज क्या करें आप, अदरवाइज क्या करें यार कि जैसे कोई भरवा पराठा बनाते हैं उसे इस तरह से करके ये जो जहर हमने तैयार किया है वो आप इसमें डाल दें। चूहे को कभी भी डिटर्जेंट और फेनाइल की स्मेल पसंद नहीं होती है, वो खाएंगे तो बिल्कुल आपके घर से बाहर चले जाएंगे। चीनी, घी और आटे का यूज मैंने इसलिए किया है कि चूहे इन सारी चीजों से अट्रैक्ट हो, देन आपका काम बन जाएगा। उन जगहों पर डालें जहाँ पर चूहे अक्सर आते हैं, चाहे वो गैस के पीछे का एरिया हो, फ्रिज के पीछे का एरिया हो या हो आपके सिलेंडर का एरिया। तो, तो उसके बाद से चूहों की प्रॉब्लम आपकी कंप्लीटली दूर हो जाएगी। तो जब हम मसालों को अपने डब्बे में या जार में रिफिल करते हैं तो एक बारी जब इसे रिफिल कर लिया तो सारे मसाले हमें एक जैसे लगते हैं। आप कितने भी ज़्यादा क्यों ना एक्सपीरियंस हो, आपको कभी ना कभी इस तरह की कंफ्यूजन जरूर आती होगी कि कौन सा मीट, कौन सा किचन किंग मसाला है, कौन सा बिरयानी मसाला है या कोई और मसाले। तो इसके लिए सबसे ईजी तरीका ये है कि आप उन्हें लेबल करके रखिए। लेबल करने के भी बहुत सारे तरीके हैं। आप जिस भी डब्बे से उसे आपने रिफिल किया है उस डब्बे का जो टैग होता है, यानी ये वाला चीज को आप कट कर ले और अपने जार में आप इसे स्टिक कर दे। मैं ये वाले तरीके अपने बहुत सारे जार में यूज करती हूँ, देखने में काफी ज्यादा अट्रैक्टिव लगता है और चीजें भी यूज में आ जाती है। सेकेंड तरीका ये है कि आप बस एक नोटपैड में जो भी चीजें हैं या जो भी मसाले हैं उनका नाम लिख के आप उसे एज इट इज स्टिक कर ले। ऐसा करने से क्या होता है, हर चीज अलग-अलग रहती है। अगर आपने अपने किचन को छोड़ा हुआ हो या कभी आपकी तबीयत खराब हो या आपने मायके गए हो या आपके घर में खाना बनाने के लिए मेड हो, अगर कोई दूसरा भी किचन में आपके काम कर रहा है तो उसको समझ आएगा कि कौन सी चीज किस चीज की है और उसे काम करने में काफी ज्यादा आसानी होगी। अगर ये सारे किचन Hacks आपके लिए यूजफुल रहे हो तो जाते जाते इस वीडियो को लाइक करें एंड शेयर करें। मैं प्रिया आप लोग से फिर से मिलूंगी न्यू वीडियोस के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।